नमस्कार दोस्तों, recently IORA that is Indian Ocean Rim Association committee के जो सीनियर ऑफिशियल्स हैं उनके द्वारा ट्वेंटी सेकेंड मीटिंग किया गया था। ये जो ट्वेंटी सेकेंड मीटिंग है दोस्तों यूएई के द्वारा होस्ट किया गया, यूनाइटेड अरब एमिराट्स के द्वारा। और इसमें जो एक सबसे इंपॉर्टेंट डिसीजन है वो ये था कि France को अलाउ किया जाएगा इस पर्टिकुलर एसोसिएशन के अंदर, क्योंकि France काफी समय से कोशिश कर रहा था कि आईओआरए के अंदर उसको मेंबरशिप मिल सके और इतना आसान नहीं था उसके लिए। तो हम इस पूरे वीडियो में जानेंगे कि आखिरकार प्रॉब्लम क्या था कि France को एंट्री नहीं दी जा रही थी, और साथ में देखेंगे indian ocean rim association की क्या खास बात है, इसके बारे में डिटेल से जानने की कोशिश करेंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं। मैं हूं अंकित अग्रवाल और अपडेट के लिए आप मुझे फॉलो कर सकते हैं इंस्टाग्राम, फेसबुक और ट्विटर पर। मेरे लेक्चर की हर पीडीएफ आपको फेसबुक पर तो मिलेगी ही, प्लस साथ में आप मेरा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर सकते हैं by searching Ankit Agarwal official. और अगर आप यूपीएससी की तैयारी कर रहे हैं तो आपके लिए सुनहरा मौका है study iq आपके लिए स्मार्ट कोर्सेज, जिसके थ्रू आप अपनी प्रिपरेशन और भी ज़्यादा अच्छे तरीके से कर सकते हैं। तो सबसे पहले देखते हैं दोस्तों यहाँ पर क्या हुआ है। तो पिछले वीक की ही बात है कि जो आईओआरए है ये एक तरह का रीजनल एसोसिएशन है जो कि Indian ocean के अंदर जितने भी कंट्रीज आते हैं पेरिफेरी में उनके साथ मिलकर ये बनाया गया है। और इसका वर्चुअल मीटिंग कंडक्ट किया गया था काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स के द्वारा और ये चेयर किया गया था यूनाइटेड अरब एमिरेट्स के द्वारा। मैं आपको बता दूं कि 2019 से लेकर 2021 का जो चेयर है वो आपका यूएई को दिया गया है, इसलिए 2021 तक यूएई इसको चेयर करेगा। अब इसमें कई चीजें की गई, लेकिन जो सबसे इंपॉर्टेंट मेन डिसीजन था वो ये था कि France की जो एंट्री है इस एसोसिएशन के अंदर वो अप्रूव की गई है और फाइनली France बन गया है twenty third member of IORA। तो इसके बारे में मैं आपको और बताऊं उसके पहले indian ocean rim association के बारे में जान लेते हैं, क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट है। इसके बारे में यूपीएससी Prelims में भी एक बार क्वेश्चन पूछा था, तो ध्यान रखिएगा कि इसको करीब 23 साल पहले बनाया गया था। 1997, सेवेंथ मार्च 1997 को स्टैब्लिश किया गया। ये एक तरह का इंटर गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन है। आपके exam में आ सकता है क्या ये नॉन गवर्नमेंटल है? जी नहीं, यहां पर अलग अलग देश की जो सरकारें हैं उनके द्वारा बनाया हुआ ये समूह है। अब अगर इसका थोड़ा सा विजन अगर आप देखोगे, स्टार्टिंग देखोगे, तो ये होता है 1995 से स्टार्ट। बेसिकली उस समय साउथ अफ्रीका के जो प्रेसिडेंट थे नेल्सन मंडेला, वो भारत के दौरे पर आए थे 1995 में। और आप देख सकते हैं कि उस समय उन्होंने यहां पर क्या कहा था कि the natural urge of the facts of history and geography should broaden itself to include the concept of an Indian Ocean rim for socio economic cooperation. मतलब उनका यह कहना था कि ज्योग्राफी और हिस्ट्री को देखते हुए यहां पर एक जरूरत है कि Indian Ocean से रिलेटेड जितने कंट्रीज हैं उनके बीच में एक समूह हो, Indian Ocean रिम हो बेसिकली, ताकि यहां पर ज्यादा से ज्यादा सोशो इकोनॉमिक कोऑपरेशन हो सके, यहां पर कल्चरल डाइवर्सिटी और ज्यादा एक्सचेंज हो सके, इसको लेकर कुछ हमें एक समूह बनाना चाहिए। तो फाइनली दो साल के बाद दैट इज 1997 में ये indian ocean rim association बन जाता है। तो ध्यान रखना है आपको कि इसका जो मेन एम है वो ये है कि जो रीजनल कोऑपरेशन है, मतलब कि जितने भी कंट्रीज आते हैं 23 कंट्रीज, उनके आपस के बीच में जो कोऑपरेशन है वो ज्यादा बेहतर हो, डेवलपमेंट सस्टेनेबल बेसिस पर हो सके। अभी के हिसाब से अगर आप देखोगे तो जैसा कि मैंने बताया कि France ट्वेंटी थर्ड मेंबर बन गया है। तो ध्यान रखिएगा पहले ये 22 मेंबर्स थे और 10 डायलॉग पार्टनर्स थे। अब क्या हो जाएगा कि पहले France डायलॉग पार्टनर्स होता था, तो अब यहां पर डायलॉग पार्टनर्स हो जाएंगे 9 और जो मेंबर स्टेट्स हैं वो हो जाएंगे 23। यहां पर आप सबके नाम देख सकते हो, Australia, Bangladesh, Comoros, India, Indonesia, Iran, सभी को नाम दिख जाएगा। और नीचे जो डायलॉग पार्टनर्स हैं यहां पर France बेसिकली अब इसका मेंबर बन गया है, ये आपको ध्यान रखना है। आप मैप में भी अच्छे से देख सकते हैं, यहां पर ज्यादातर जो कंट्रीज आते हैं आपके इस पूरे Indian Ocean में वो आपको देखने को मिलेगा, जैसे कि भारत हो गया, ध्यान रखिएगा पाकिस्तान इसका पार्ट नहीं है, जो ईरान है वो इसका पार्ट है, साथ में यहाँ पर जो ओमान हो गया, यूएई हो गया, इसके अलावा यमन हो गया, फिर यहाँ पर सोमालिया इसका पार्ट नहीं है। बाकी के नीचे जितने भी देश आपको दिख रहे हैं अफ्रीका में वो इसके पार्ट हैं, मडगास्कर है, इसके अलावा कई सारे यहाँ पर आपको आइलैंड्स दिख रहे होंगे वो भी इसका पार्ट हैं। साउथ ईस्ट में देखिए अगर आप तो साउथ इंडोनेशिया हो गया, इसके अलावा मलेशिया है आपका, राइट, और यहाँ पर ऑस्ट्रेलिया दिख रहा है। इसके अलावा यहां पर भी जो देश हैं वो आपको देखने को मिल रहे होंगे। तो टोटल मिलाकर ये 23 कंट्रीज होते हैं। प्लस साथ में यहां पर आप देख सकते हैं जो डायलॉग पार्टनर्स हैं वो लाइट ग्रीन कलर में दिखाया गया है, जैसे जापान है, चाइना है, यहां पर इजिप्ट हो गया, यूएसए भी इसका डायलॉग पार्टनर है। बाकी भी नाम आप चाहें तो यहां पर देख सकते हैं। लेकिन यहां पर आपके मन में एक क्वेश्चन आना चाहिए। देखिए जैसा कि आप देख सकते हो कि उन्हीं देश को यहां पर एंट्री दी जाती है जिनका मेन लैंड जो है वो आपका भारत के अंदर है, तो उसके बावजूद भी यहां पर France को एंट्री कैसे मिल गई? तो इसलिए जो France है वो पहला देश बन गया है पूरे indian ocean rim association के अंदर जिसकी मेन लैंड आपका Indian Ocean के साथ टच नहीं करती है। मेन लैंड का मतलब है जो मेन कंट्री है इसका, इसका जो पार्ट है वो आपको यूरोप में दिखेगा। लेकिन आपको याद होना चाहिए कि France की कुछ टेरिटरी आपको Indian Ocean के अंदर दिखेंगी जिसका नाम है जैसे रीयूनियन आइलैंड, और इसी के चलते यहां पर France को इसका एसोसिएशन का पार्ट बना दिया गया है। और यह याद रखना है आपको कि France 2001 से लगातार इसका डायलॉग पार्टनर बना हुआ था। अब यहां पर आप देख सकते हो आपको कई सारे कंट्रीज मिलेंगे, अलग-अलग देशों के जो टेरिटरीज हैं, यहां पर इसको कहा जाता है ओवरसीज टेरिटरी। तो एग्जैक्टली आप देख सकते हैं यहां पर ये रीयूनियन आइलैंड है आपका, मडगास्कर के जस्ट पास में दिखेगा। इसके अलावा आपको पैसिफिक ओशन में कई सारे जैसे कि फ्रेंच पोलिनेशिया हो गया, साउथ अमेरिका के अंदर तो आपको पता ही है काफी बड़ा लैंडमार्क है दैट इज फ्रेंच गुयाना। तो इस तरह के कई सारे आपको जो जो आपके ओवरसीज टेरिटरीज हैं वो यहाँ पर देखने को मिलेंगे। अब लास्ट में यहाँ पर आप ये भी देख सकते हो रिगार्डिंग ये जो indian ocean rim association है, इनका मेन ऑब्जेक्टिव क्या है। एक तो है आपका सस्टेनेबल ग्रोथ करना, बैलेंस डेवलपमेंट करना, इकोनॉमिक कोऑपरेशन करना, ज्यादा से ज्यादा यहाँ पर जो बैरियर्स हैं ट्रेड से रिलेटेड उसको कम करना ताकि ज्यादा ट्रेड बढ़ सके। इसके अलावा यहाँ पर सिक्स प्रायोरिटी एरियाज रखा गया है आईओआरए के अंदर, वो है आपका maritime security, trade investment, fisheries management, disaster risk reduction, academic and scientific cooperation, इसके अलावा टूरिज्म को ज्यादा बढ़ावा देना। तो ये मेन आपके मेंस के पॉइंट ऑफ व्यू से काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। अब हम आते हैं कि France के एंट्री को लेकर। अब आपको समझना है कि ये जो indian ocean rim association है इसके अंदर जो भी डिसीजन लिया जाता है वो कंसेंसस बेसिस पर लिया जाता है, वोटिंग के थ्रू नहीं होता है। तो इसलिए क्या है कि अगर कोई भी देश यहां पर मना कर देता है उस डिसीजन से तो वो डिसीजन को नहीं माना जाता है। और इसलिए क्या हो रहा था कि यहां पर जो ईरान है वो पहले नहीं चाहता था कि France की मेंबरशिप दिया जाए, France को मेंबरशिप दिया जाए indian association rim association के अंदर, indian ocean rim association के अंदर। तो फाइनली यहां पर ईरान ने डिसाइड किया कि चलिए हम इसको एंट्री देंगे और इसलिए France यहां पर इसका पार्ट बन चुका है। लेकिन अब इसमें अभी क्लैरिटी नहीं है कि एग्जैक्टली ईरान ने ऐसा क्यों आखिरकार अपना डिसीजन अचानक से चेंज कर दिया, क्योंकि ऐसा यहां पर बताया जा रहा है कि मेनली हो सकता है कि यहां पर डोनाल्ड ट्रंप चुनाव हार चुके हैं, जो बाइडन आने वाले हैं, तो जो बाइडन आने वाले हैं तो यहां पर प्रेशर बनाने की प्रॉबेबली कोशिश कर रहा है यहां पर ईरान किसी ना किसी प्रकार से, जैसे France के साथ मिलकर जो पी फाइव कंट्रीज हैं, न्यूक्लियर कंट्रीज हैं, आपके परमानेंट मेंबर्स हैं, उनके साथ मिलकर कि यहां पर वापस से जो जीसीपोआ है, that is joint comprehensive plan of action, जिसको ओबामा के द्वारा लाया गया था, लेकिन बाद में चलकर यहां पर जो डोनाल्ड ट्रंप हैं उन्होंने इससे बैकआउट कर दिया और इसकी वजह से ईरान के ऊपर लंबे समय से सैंक्शन लगा हुआ है। और तो यहां पर ईरान चाहता है कि सैंक्शन हटे और वापस से जो जीसीपोआ है वो वापस से फॉर्म में आ जाए। तो मे भी हो सकता है इसको देखते हुए यहां पर France को मंजूरी दे दी गई होगी। लेकिन इसके अलावा भी मैं आपको बता दूं कि कई सारे जो कॉलोनीज कंट्रीज हैं, जो France पहले कॉलोनीज बनाकर रखा था अलग अलग आइलैंड नेशंस पर, उनके साथ भी कुछ ऑपोजिशन देखने को मिली थी। बेसिकली यहां पर जो कॉलोनीज हैं जैसे कि कोमोरोस हो गया, मडगास्कर हो गया, उनके साथ टेरिटोरियल डिस्प्यूट चल रहा है Indian Ocean के अंदर यहां पर France के साथ। तो उनको लगता था कि अगर वो इसका पार्ट बन जाएंगे तो मे भी हो सकता है उनके वॉइसेस को दबा दिया जाए France के द्वारा, क्योंकि France एक पावरफुल कंट्री है। लेकिन यहां पर जो मैक्रॉन है, प्रेसिडेंट इमैनुअल मैक्रॉन, वो काफी समय से 2019 से कोशिश कर रहे थे अलग अलग आइलैंड नेशंस के साथ ताकि उनको मनवाया जा सके, और यहां पर फाइनली सबकी सहमति बनी और इसलिए यहां पर France की एंट्री दे दी गई है। इसके अलावा मैं आपको यह भी बता दूं कि भारत के बीच में भी काफी सारी आशंकाएं भी थी कि क्या France को यहां पर एंट्री देनी चाहिए कि नहीं देनी चाहिए, क्योंकि आपको पता होगा यहां पर कि अगर सपोज France को एंट्री दे दिया जाता है indian ocean rim association के अंदर, तो यहां पर क्या होगा, फिर यूके हो गया, यूएसए हो गया, वो भी एक तरह से क्लेम करेंगे कि हम भी क्वालिफाई करते हैं, क्योंकि उनका भी अगर आप देखोगे तो आइलैंड्स आपको देखने को मिलेंगे, जैसे डियागो ग्रेशिया हो गया, चागोस आर्किपेलागोज हो गए, तो इस तरह के आइलैंड्स आपको इनके भी देखने को मिलेंगे। तो ये भी कह सकते हैं कि हम भी इसका पार्ट हो सकते हैं। अब इसकी वजह से यहां पर हम किस तरह से चाइना को भी दूर रख पाएंगे, क्योंकि भारत कभी नहीं चाहेगा कि चाइना इसका पार्ट बने, तो यहां पर यह एक थोड़ा सा मुश्किल हो सकता है। इसके अलावा भारत को यह भी था कि अगर कोई भी परमानेंट मेंबर को, जो यूनाइटेड नेशन के परमानेंट मेंबर हैं, अगर उसका पार्ट बना दिया जाता है तो France ऑब्वियसली इसका पार्ट है, तो यहां पर हो सकता है कि जो पावर डायनामिक्स है वो थोड़ा सा यहां पर चेंज हो जाए। तो कहीं ना कहीं ये एक तरह का डर था, लेकिन क्योंकि जो भारत और France है वो इस समय अपने गोल्डन पीरियड से चल रहे हैं, यहां पर जो France और भारत के बीच में स्पेशल रिलेशनशिप है उसकी वजह से फाइनली ये जितने भी आपके डर थे उसको साइडलाइन कर दिया गया और फाइनली भारत ने भी कोशिश की कि France को यहां पर इसका पार्ट बना दिया जाए। लेकिन मैं आपको इसलिए बता रहा हूं इसके बारे में क्योंकि अगर आप देखेंगे तो रशिया और सऊदी अरब वो यहां पर चाहते थे कि वो इसके ऑब्जर्वर मेंबर बन जाएं। अभी के लिए ना तो वो ऑब्जर्वर मेंबर हैं ना तो वो इसके मेंबर हैं, तो यहां पर वो चाहते थे कि मेंबर बन जाए, लेकिन यहां पर ऑस्ट्रेलिया, साउथ अफ्रीका और ईरान के ऑपोजिशन की वजह से उनको ये डायलॉग पार्टनर इसका नहीं बनाया गया। तो ये भी आपको ध्यान रखना है कि रशिया और सऊदी अरब चाहते थे बन जाए, लेकिन उनको इसका पार्ट नहीं बनाया गया। अब जाने से पहले मैं आपके मन में एक क्वेश्चन आएगा कि क्यों आखिरकार इतने सारे देश क्यों चाहते हैं कि वो Indian ocean rim association का पार्ट बने। तो देखिए, आपको पता होना चाहिए कि जो Indian Ocean है वो थर्ड लार्जेस्ट ओशियन है। ट्रेड रूट्स के मामले में देखिए तो काफी ज्यादा ट्रेड इस पर्टिकुलर रीजन से होता है। मेजर जो सी लेन्स हैं, इनफैक्ट मैं आपको बताऊं तो जितने भी कंटेनर शिप्स हैं जो पूरे विश्व में जाते हैं उसमें से आधा 50% कंटेनर शिप्स आपका Indian Ocean के थ्रू ही गुजरता है। वन थर्ड जो है वर्ल्ड का बल्क कार्गो ट्रैफिक वो भी यहां से गुजरता है। टू थर्ड जो ऑयल की शिपमेंट की जाती है वो भी Indian Ocean से गुजरता है। तो इसकी वजह से एक काफी इंपॉर्टेंट लाइफलाइन है इंटरनेशनल ट्रेड के लिए। तो कोई भी पर्सन अगर indian ocean rim association का पार्ट बनता है तो एक तरह से उसकी भी मंजूरी लेनी पड़ेगी। तो हर कोई चाहता है कि यहां पर हम भी उसका पार्ट बने, तो इसीलिए ज्यादा देश यहां पर इसका पार्ट बनना चाहते हैं। I hope दोस्तों इसमें इस पर्टिकुलर इवेंट के बारे में आपको हर एक चीज समझ में आ गया होगा। यहां पर France ने यहां पर क्यों ज्वाइन किया है Indian ocean rim association को। जाने से पहले मैं आपके लिए एक इंटरेस्टिंग क्वेश्चन लेकर आया हूं। यहां पर एक आर्किपेलागो है, आर्किपेलागो का मतलब होता है आइलैंड्स, ठीक है। तो यहां पर मयोते ये पर्टिकुलर आर्किपेलागो है। आपको बताना है कि Indian Ocean के अंदर ये जो आपका आइलैंड है ये कौन से दो देश के बीच में डिस्प्यूटेड टेरिटरी है, क्या आप मुझे बता सकते हो? इसका जो राइट आंसर है मैं हमेशा की तरह अपने इंस्टाग्राम पर तो डालूंगा ही, अगर आप इंस्टा पे नहीं हो कोई बात नहीं, टेलीग्राम से ले सकते हैं। मैं कई सारे एमसीक्यूज यहां पर डालता रहता हूं, स्टोरीज के फॉर्म में आप जाकर वहां पर प्ले कर सकते हो। अगर आप मुझसे इकोनॉमी पढ़ना चाहते हैं, कोई भी कोर्स परचेज करना चाहते हैं, study iq ऐप पर जा सकते हैं। I hope कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलता हूं आपसे next time, till then thank you very much, see you soon.